Hello ladies and gentleman, welcome to Ram gk study channel. Mission HP police भर्ती में आपका स्वागत है। आज हिंदी की क्लास दो है। इसमें हम डिस्कस करेंगे व्यंजन, इसके प्रकार को, उच्चारण स्थान को, घोष अघोष को, अल्प प्राण और महाप्राण को। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाता है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था भाषा, उसके प्रकार और वर्ण को, जिसमें हमने स्वर को डिस्कस किया था। आज व्यंजन को डिस्कस करेंगे और हमने उससे लास्ट वीडियो में एग्ज़ाम पैटर्न को भी डिस्कस किया था HP police कांस्टेबल के। तो चलिए अब शुरू करते हैं व्यंजन को। व्यंजन जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से होता है उसे व्यंजन कहते हैं। व्यंजन के भेद की बात की जाए तो इसके तीन प्रकार हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। तो ये इसके प्रकार हैं। अब स्पर्श व्यंजन की बात की जाए तो जिन वर्णों के उच्चारण में मुख किसी विशेष स्थान जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दांत, होंठ आदि से स्पर्श होता है तो उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से लेकर म तक स्पर्श व्यंजन होते हैं। इनकी संख्या पच्चीस है। क से लेकर म तक वर्ग के पांच अक्षर, प्रत्येक पांच अक्षर स्पर्श व्यंजन होते हैं। इसमें आता है क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। अंतस्थ व्यंजन जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच स्थित होता है तो उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या चार है, य, र, ल, व। नेक्स्ट है ऊष्म व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण में वायु मुख में किसी स्थान पर घर्षण खाकर ऊष्मा पैदा करती है तो उसे ऊष्म व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या भी चार होती है। ये है श, श, स, ह। वर्णों का उच्चारण स्थान पर इनका वर्गीकरण किया गया है, तो जो इस प्रकार है। उच्चारण स्थान कंठ, इसका इसमें आते हैं वर्ण अकुह, विसर्जी, विसर्जनीय नाम, कंठ। तो इसमें आते हैं अ, क वर्ग पूरा, अब तालु की बात की जाए तो इसमें आता है ईचू यशा नाम तालु। तो ये इसका सूत्र है शॉर्टकट याद करने का। उच्चारित वर्ण है ई पूरा चौवर्ग य और श। मूर्धा की बात की जाए तो इसमें आता है रिटु रशा नाम मूर्धा। तो इसमें आता है री ट वर्ग र और श। दंत की बात की जाए तो इसमें आता है ऋतु लसा नाम दंता, इसका सूत्र है ये। इसमें आता है री ट वर्ग ल और स। ओष्ठ की बात की जाए तो इसमें आता है उपु पदमानी नाम ओष्ठो। तो इसमें आता है उ पवर्ग पूरा। अब नासिका की बात की जाए तो इसमें आते हैं ङ, य, न न और म। क से लेकर म तक जो पांचवें अक्षर है वो नासिका से बोले जाते हैं। कंठ तालु की बात की जाए तो इसमें ए और आई आते हैं। कंठ और ओष्ठ की बात की जाए तो इसमें ओ और औ आते हैं। ओष्ठ दंत की बात की जाए तो इसमें वो आता है, वो वर्ण का उच्चारण ओष्ठ और दंत से होता है। नासिका की बात की जाए तो इसमें अनुस्वार आता है। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड होता है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और बात करते हैं घोष और अघोष की। जिन व्यंजनों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है तो उन्हें घोष या सघोष कहा जाता है। तो स्वर तंत्रियों में जो कंपन होता है उसके आधार पर व्यंजन को दो भागों में बांटा गया है, घोष और अघोष। जैसे ग हो गया, घ हो गया, ङ हो गया, तो ये घोष वर्ण है। जिनके उच्चारण में कंपन नहीं होता है उन्हें अघोष वर्ण व्यंजन कहा जाता है, जैसे क और ख। अब बात की जाए घोष में केवल नाद का ही उपयोग होता है, अघोष में केवल श्वास का उपयोग होता है।
प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा सभी स्वर वर्ण तो ये घोष है और साथ में य, र, ल, व और ह, ये सभी घोष वर्ण है। इनकी संख्या इकतीस होती है। तो याद रखना, प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण सभी स्वर वर्ण जो ग्यारह हैं, य, र, ल, व और ह, ये घोष वर्ण है। अब बात की जाए अघोष की तो प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा तथा श, श, स ये अघोष वर्ण है। इनकी संख्या तेरह होती है, जो इस प्रकार है क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, श, श और स। तो ये अघोष वर्ण है। यहाँ भी देख सकते हैं, तो ये घोष है और ये घोष वर्ण है। अब अल्प प्राण और महाप्राण की बात की जाए, जिन व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास बल अधिक होता है उसे महाप्राण कहते हैं, और जिनमें श्वास बल का प्रयोग कम होता है उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। श्वास के आधार पर व्यंजन को दो भागों में बांटा गया है, अल्प प्राण और महाप्राण। पंच वर्गों में दूसरी और चौथी ध्वनियाँ महाप्राण है, जैसे ख और घ, छ, झ, ठ, ढ, थ, ध, फ, भ, ङ और ढ, ये महाप्राण व्यंजन है। वर्गों के पहले, तीसरे और पांचवें वर्ण अल्पप्राण होते हैं, जिसमें आते हैं क, ग, च, ज, ट, ड, त, द, प, ब, य, र, ल, व। ध्वनियाँ इसी वर्ग की है। अब बात की जाए संयुक्त व्यंजन की। संयुक्त व्यंजन जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मिलने से बनते हैं उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। तो इनकी संख्या चार है, जैसे क्ष, त्र, ज, श्र। क्ष, क और श से मिलकर बना होता है, जैसे अक्षर हो गया इसका एग्जाम्पल। त्र, त और र से मिलकर बना होता है। ज्य, ज और य से मिलकर बना होता है, ज्य ज्ञान, ज्ञान। श्र, श और र से।
द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन। इसका उच्चारण करते समय जीवा का अग्रभाग ऊपर उठकर झटके से फेंका जाता है। तो ये दो होते हैं ङ और ढ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाता है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। Thank you.